Hello everyone, welcome you all in ChemistryDrive With Ravneet. तो जैसा कि हम सेलिब्रेट कर रहे हैं नेशनल केमिस्ट्री वीक 2020 और इस ईयर इस वीक का थीम है स्टिकिंग विद केमिस्ट्री। तो मैंने जैसे आपसे प्रॉमिस किया था कि इस वीक में हम करेंगे fun and learn at the same time, तो ऑलरेडी मैं ई क्विज पोस्ट कर चुकी हूँ, तो जिन्होंने अभी तक अटेम्प्ट नहीं किया है वो प्रीवियस पोस्ट पे जाके लिंक पे क्लिक करके उसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। और हम ऑलरेडी पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट्स प्रोवाइड कर चुके हैं, फिर भी अगर किसी को, अ, सर्टिफिकेट नहीं मिला है तो वो हमें इनबॉक्स कर सकता है और या फिर हमें मेल सेंड कर सकता है। तो आज मैं आपको ले चलूंगी to the WorldOfAdhesive, और ये गलत नहीं होगा अगर मैं कहूंगी to the world of chemistry. ये एडहेसिव्स जो हैं वो केमिस्ट्री का ही तो पार्ट है, केमिस्ट्री ही तो इन्वॉल्व है इन एडहेसिव में। तो कहने को ये एक वर्ड है एडहेसिव, पर इन इस वर्ड से जो है हमारी इतनी बचपन की यादें जुड़ी होती हैं, इतने छोटे-छोटे मोमेंट्स जुड़े होते हैं। वो बचपन में फ्रेंड्स के साथ मिलके वो मॉडल्स बनाने, वो आर्ट एंड क्राफ्ट का काम करना, वो मदर्स डे फादर्स डे पे वो मम्मी के लिए पापा के लिए कार्ड बनाना, तो इन सब में जो था बिना ग्लू बिना गम के बिना जो है एडहेसिव्स के आपका काम नहीं चल सकता था। तो बहुत सी यादों में एडहेसिव का एक बहुत ही जो है इम्पोर्टेंट रोल है। इसी के साथ अभी जो है फ्यूचर में अगर कुछ भी हमारे पास कुछ चीज़ टूट जाती है तो हम जल्दी से क्या करते हैं, कोई टेप उठाते हैं या फिर फेविस्टिक फेविक्विक वो फटाफट से उठाते हैं और अपना जो है जो टूटी हुई चीज़ है उसको जोड़ने की कोशिश करते हैं। तो मैंने जैसे आपको पहले ही वीडियो में कहा था कि आप केमिस्ट्री को अपनी लाइफ से नहीं निकाल सकते, आप चाह कर भी नहीं निकाल सकते कि केमिस्ट्री जो है वो एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती ही करती है आपकी लाइफ में। तो आप जैसा देख ही रहे हो adhesive which is a part of chemistry, तो कितनी जो है मेमोरीज, कितने मोमेंट्स में जो है एडहेसिव का एक रोल। एडहेसिव्स को हमने आगे डिवाइड करते हैं कि बहुत तरह के एडहेसिव्स हम अपनी लाइफ में जो है यूज करते हैं, बट हमें पता नहीं होता कई बार कि ये इसकी ये कैटेगरी है। तो हमारे पास होते हैं, सबसे पहला आता है नेचुरली या सिंथेटिक। तो नेचुरली डेफिनेटली जो प्लांट्स एंड एनिमल से हम लेते हैं, एक्सट्रैक्ट करते हैं, उनको हम बोलेंगे नेचुरल और नेचुरल जो या फिर बायोएडहेसिव्स। तो जैसा आप देख रहे हो यहाँ पे ट्रीज पे कई बार रेजिन्स वगैरह होते हैं तो उनको भी हम एज अ ग्लू यूज करते हैं। Then starch हो गया, वीट फ्लोर हो गया, तो ये सारे जो है they are used as a bioadhesive, तो इनको बायोएडहेसिव्स बोलते हैं। तो आपको शायद थोड़ा सा याद होगा कि कई बार इवन शायद कुछ लोग अब भी करते होंगे जहाँ पे अभी भी ग्लूज या एडहेसिव नहीं अवेलेबल है, तो वो वीट फ्लोर लेते थे, उनमें हम उसमें हम पानी डालते थे, उसको पेस्ट बना के एक थिक सा, तो उसके उसको हम यूज करते थे एज अ ग्लू, तो वो एक नेचुरल एडहेसिव है। तो इसी तरह हमारे पास सिंथेटिक एडहेसिव्स में हम क्या करते हैं, सिंथेटिक एडहेसिव वो होगा जो इंडस्ट्रियल या मैन मेड होगा। तो वहाँ पे हम अकॉर्डिंग टू our डिमांड हम उसमें कुछ चेंजेस करते हैं, कलरेंट्स डालते हैं या फिर प्लास जो है पॉलीमर्स वगैरह हम अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग जो है वो ग्लू तैयार करते हैं। सो, इसी तरह हमारे पास होते हैं ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक एडहेसिव। तो ऑर्गेनिक में जिसमें कार्बन सोर्स होगा, ठीक है, और हाइड्रोजन वगैरह होंगे। और इनऑर्गेनिक हमारे पास, जैसा कि आपको शायद पता नहीं होगा कि हम ये जो टाइल इंस्टॉलेशन में यूज करते हैं ये मोटर, ये दिख रहा है आपको ब्लैक कलर का, तो ये एक इनऑर्गेनिक एडहेसिव है, ठीक है, it is not a organic adhesive. So ये भी एक एडहेसिव का ही पार्ट है। तो इसके अलावा हमारे पास जो पॉलीमर्स, जो एडहेसिव्स होते हैं, depending upon what kind of polymer we are using, कि हम थर्मोप्लास्टिक का वो बना है या इलास्टोमर्स का बना है या हाइब्रिड वैरायटी है, तो ये भी आगे मतलब किस मटेरियल का वो बना है। तो इस तरह हमारे पास डिफरेंट एडहेसिव्स होते हैं। थर्मोप्लास्टिक जैसे हो गया कि जिसको आप रीमेल्ट या रिसाइकल कर सकते हो दोबारा से फॉर फ्यूचर यूज, तो उसमें पॉलीएक्राइलेट या पॉलीविनाइल जो है पॉलीस्टाइरीन हो गया, ऐसे पॉलीमर्स का वो बना होता है। तो जो एडहेसिव हमारे पास हाइब्रिड होगा उसमें थर्मोप्लास्टिक, थर्मोसेटिंग्स और इलास्टोमर्स को मिक्स करके ये पॉलीमर्स होते हैं। पॉलीमर्स शायद आपको पता होगा जिसमें बहुत सारे हमारे पास यूनिट्स मोनोमर चेन्स जुड़ के एक हम बड़ा पॉलीमर बनाते हैं। जैसे आपका पॉलीथीन हो गया, it is also one kind of polymer. Nylon हो गया, नायलॉन सिक्स टेन, सिक्स सिक्स, ये सब पॉलीमर्स होते हैं। बेकलाइट हो गया। तो इसी तरह ये पॉलीमर्स होते हैं थर्मोप्लास्टिक, थर्मोसेटिंग्स एंड इलास्टोमर्स। इनको आप मिक्स करके अगर एक वैरायटी ऑफ बनाओगे ग्लू तो हम कहेंगे वो हाइब्रिड है, ठीक है। सो ऑब्वियसली अगर मिक्स करके तीनों के जो है आपके पास क्वालिटीज मिक्स हो रही है तो वो थोड़ा सा बेटर भी हो सकता है। So that is resistant to peel, वो ऐसा जो हमारे पास एडहेसिव होगा that is resistant to peel. फिर इसके अलावा अब एक क्वेश्चन आता है माइंड में, ये एडहेसिव्स जो हैं ये आए कहाँ से, इसकी हिस्ट्री क्या है। तो चलिए अब जानते हैं एडहेसिव्स की हिस्ट्री के बारे में। अगर हम बात करें हिस्ट्री की तो हमारे पास कह, माना जाता है सोर्सेज के अकॉर्डिंग कि दो लाख साल पहले नीदरथल्स थे। नीदरथल्स जो केवमैन्स थे, जो गुफाओं में रहते थे, उन्होंने क्या करना शुरू किया, उन्होंने जो था सॉलिड मटेरियल की डिस्टिलेशन, ड्राई डिस्टिलेशन करनी शुरू की और वहां से टार प्रोड्यूस करना शुरू किया। और ये जो टार था वो यूज करते थे अपने जो स्टोन टूल्स होते थे, जैसा मैंने आपको शो भी यहाँ पे किया हुआ है, फर्स्ट पिक्चर में आप देख सकते हो, ये एक टार होता था, तो टार प्रोड्यूस करके वो स्टोन जो था उसके साथ वुडन हैंडल्स वगैरह जो थे उनको जोड़ने का काम करता था ये टार, तो उसके लिए यूज करते थे। और ये टूल्स उनके लिए कितने इंपॉर्टेंट होते हैं ये आप लोग जानते हो कि हंटिंग वगैरह वो यही स्टोन टूल्स जो थे वो यूज करके करते थे। फिर इसके बाद जो था बहुत साल तक किसी को इतनी जरूरत नहीं लगी ग्लू या कुछ भी नया जो था स्टिकी मटेरियल बनाने की। फिर 2000 बीसी में आए इजिप्शियन। इजिप्शियंस ने क्या किया, जैसा आप यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हो, उन्होंने मिल्क में एक प्रोटीन होता है कैजीन, उसको यूज करके उन्होंने क्या किया कि ये ग्लू बनाने की कोशिश की। और ये जो ग्लू था वो यूज करते थे अपने जो टूल्स या बोज होते थे उनको लैमिनेट करने में। तो ये इजिप्शियन ने बनाया। और इसके कहते कि अगर आप फ्राउज के जो है जाके टॉम्स को देखेंगे तो वहाँ पे आपको इसके बहुत सारे एविडेंसेस भी मिलेंगे। वहाँ पे आर्ट एंड क्राफ्ट की जो चीज़ें हैं वहाँ पे फ्राउस के टॉम में, तो वहाँ पे आपको जो पेंटिंग्स वगैरह है उनमें ये ग्लूई सब्सटेंस लगा हुआ मिलेगा। तो देयर इज ऑल्सो एविडेंस, हमारे पास एक एविडेंस है कि इजिप्शियंस ने ये काम किया है। तो 1700 साल पहले फिर क्या हुआ, 1700 साल पहले उसके बाद पहली इंडस्ट्री जो थी हॉलैंड में बनी, जिसमें कि लिक्विड एडहेसिव को कमर्शियली बनाया गया। और ये जो एडहेसिव था ये बनाया गया था हॉर्सेस से। तो रेंचर्स क्या करते थे पहले, 1700 साल पहले रेंचर्स क्या करते थे, अपने जो पुराने घोड़े वगैरह थे वो इन इंडस्ट्रीज में छोड़ देते थे और ये इंडस्ट्रीज फिर वो एनिमल से जो था ये ग्लू प्रोड्यूस करती थी। This is the animal glue. तो ये जो था glue, that is the horse glue इसका नाम था। तो ये हॉर्स ग्लू क्योंकि एनिमल से बना था तो एनिमल प्रोटेक्शन के लिए, ठीक है, इस चीज को थोड़ा सा मतलब इसके अगेंस्ट ये चीज चलेगी कि इसमें एनिमल्स का यूज होता है। फिर 1932 में आया एल्मर्स ग्लू। एल्मर्स ग्लू आप यहाँ पे जैसे देख सकते हो, this is a logo of Elmer's glue. तो एल्मर्स ग्लू जो था अमेरिका की leading food and beverage company थी, जिन्होंने ये जो है काउ का यहाँ पे आप देख रहे हो कि लोगो बना हुआ है, इसका मतलब ये नहीं है कि ये एनिमल से ही बना, उसको डिस्पोज करके बना है, नो, डिकम्पोज करके, ऐसा नहीं है। इसमें जो यूज किया गया था, इसमें प्रोटीन जो था, मिल्क प्रोटीन कैजीन, वो यूज किया गया था इस ग्लू में। एंड this is the first जो था हमारे पास जो एनिमल्स को जो था डिस्पोज या डिकम्पोज करके वो ये ग्लू नहीं बनाया गया था। तो दिस इज एल्मर्स ग्लू। उसके बाद स्टिल ये चीज जो थी फिर से उठी कि फिर भी इसमें एनिमल प्रोडक्ट तो यूज हो ही रहा है, ठीक है, अगर एनिमल नहीं यूज हो रहा तो एनिमल प्रोडक्ट तो यूज हो रहा है, तो एनिमल प्रोटेक्शन के लिए फिर से जो था 1947 में आया कास्को ग्लू। कास्को ग्लू जो था दिस वाज द फर्स्ट जो एक ग्लू था जिसमें कि पॉलीमर यूज किया गया, PVA. So PVA based glue था, PVA is one of the thermoplastic है, रबरी सा पॉलीमर है, वो यूज किया गया। So this was the whole, मतलब एक हिस्ट्री है कि किस तरह हम जो आज ग्लू यूज करते हैं वहां तक पहुंचे हैं, किस तरह पहले जो था टार से सिस्टम शुरू हुआ था, फिर एनिमल्स का यूज होता था, फिर प्रोटीन आया, मिल्क प्रोटीन आया, फिर मतलब पॉलीमर यूज होने शुरू हुए, सिंथेटिक जो था प्रोडक्ट बनना शुरू हो गया। तो इसके बाद और जो था डेवलपमेंट होनी शुरू हुई, मतलब जो जैसे आपकी रिक्वायरमेंट थी उसके अकॉर्डिंग जो था सिंथेटिक पॉलीमर्स का यूज होना शुरू हुआ और आपके पास नए नए ग्लूज जो थे वो आने शुरू हुए। टाइप्स ऑफ एडहेसिव्स की बात करें तो हमारे पास बहुत टाइप्स ऑफ एडहेसिव है। अब हमें पता नहीं होता, हम यूज करते रहते हैं सेलो टेप, फेविकोल, तो वो एक मुंह पे नाम चढ़े होते हैं, but there are the various types of adhesives according to their time of curing and कि वो किस पॉलीमर के बने हुए हैं, उनकी क्या प्रॉपर्टीज हैं। तो बहुत सारी हमारे पास टाइप्स हैं। मैं फटाफट से आपको थोड़ा थोड़ा इन टाइप्स के बारे में बता देती हूँ और इस वीडियो में जो है लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगी जिसमें आप और भी इनके बारे में पढ़ सकते हो। सो, अगर पहले हम एडहेसिव की बात करें, एनारोबिक एडहेसिव जो है ये एक्राइलिक बेस्ड जो है पॉलीमर का बना होता है। इसकी विस्कोसिटी मतलब लिक्विड पेस्ट फॉर्म में ये हमें अवेलेबल होता है जो एनारोबिक एडहेसिव होता है, और इन द एब्सेंस ऑफ मतलब एयर ये क्योर हो जाता है। इसको कोई मतलब बॉन्ड क्योरिंग टाइम का मतलब होता है, अगर जिनको नहीं पता क्योरिंग का मतलब, अगर जब इसको आप अप्लाई करते हो किसी एडहेसिव को किसी भी मटेरियल के ऊपर, तो उसको कुछ क्योरिंग टाइम चाहिए होता है उसके साथ बॉन्ड बनाने के लिए। तो एनारोबिक एडहेसिव जो है वो एब्सेंस ऑफ एयर में क्योरिंग कर लेते हैं। सो नियर अबाउट एक घंटे के अंदर अंदर ये जो है ये सूख भी जाते हैं। एनारोबिक जो भी आपके पास एडहेसिव होते हैं, सीलिंग हो गया और या क्लोज फिटिंग्स हो गया, तो उसमें आप एनारोबिक एडहेसिव यूज करते हो। फिर आता है येलो वुड आपके पास ग्लू। तो येलो वुड बड़ा ही वाटर प्रूफ है, ठीक है, मतलब तीन टाइप्स होती है इसकी येलो वुड की, कुछ वाटर प्रूफ्स होते हैं, कुछ नहीं भी वाटर प्रूफ्स होते हैं हमारे पास। ये विनाइल एसीटेट जो पॉलीमर है उसके बने होते हैं येलो वुड ग्लू। तो आउटडोर जब फर्नीचर होता है या आपको कुछ इंटीरियर का जो काम है तो उसमें ये ग्लू बड़ा हमारा यूज होता है, yellow wood glue. Now coming the super glue, नाम से ही बड़ा पता चल रहा है भी बड़ा ही सुपर है। साइनो एक्राइलेट एडहेसिव भी हम इसको बोलते हैं या इसको इंस्टेंट ग्लू भी बोलते हैं, मतलब ये सेकंड से मिनटों में सूख जाता है ये सुपर ग्लू। और जहां पे बड़े ही हमें सुपर वाला काम करना है, स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनाना है, तो वहां पे हम यूज करेंगे सुपर ग्लू। तो लेदर का काम हो गया, सिरेमिक्स हो गए, तो वहां पे सुपर ग्लू जो है वो काम में आता है। फिर आता है जी हॉट ग्लू। हॉट ग्लू जो है वो थर्मोप्लास्टिक का बेसिकली बना होता है, सॉलिडिफाई हो जाता है जैसे ही आप इसको ठंडा करते हो। मतलब नाम हॉट गन्स होती है हमारे पास, गन्स होती है ग्लू गन्स, उनमें हॉट ग्लू फिल होता है और जैसे ये कूल होता है तो ये सॉलिडिफाई हो जाता है। और इसको क्योरिंग के लिए मतलब यूवी लाइट भी चाहिए होती है जो हॉट ग्लू होता है। सो पिक्चर फ्रेम्स हो गया, हेयर बैंड्स होंगे, तो उनमें हम जो है हॉट ग्लू का यूज करते हैं। आपने देखा भी होगा कि जहाँ पे हमारे पास मतलब हेयर बैंड्स में वो लगे होते हैं बीड्स वगैरह, तो स्टिफिन स्टिफनेस जहाँ पे हमें इतनी कोई इतनी नहीं चाहिए, इतना कंसर्न नहीं है कि ये चीज टिकेगी कि नहीं टिकेगी, क्यों, तो वहां पे आप हॉट ग्लू का यूज कर सकते हो। Coming to next is the pressure sensitive adhesive, PSA भी इसका शॉर्ट फॉर्म है। सो प्रेशर सेंसिटिव एडहेसिव जो है ये अवेलेबल होता है शीट्स एंड डॉट्स में। यहाँ पर कोई जैसे क्राफ्ट प्रोजेक्ट करने हैं या कोई लाइट वेट पेपर के साथ काम करना, तो वहां पे आप प्रेशर सेंसिटिव, नाम से पता लग रहा है भाई प्रेशर सेंसिटिव है, तो मतलब आप इसको वहां यूज कर सकते हो। यहाँ लाइट वेट पेपर वगैरह के साथ आपने या कोई क्राफ्ट प्रोजेक्ट का काम करना है। Then आता है स्प्रे एडहेसिव। तो स्प्रे एडहेसिव एक इसके लिए प्रिकॉशन ये है कि यहाँ भी आप स्प्रे एडहेसिव यूज करते हो, so make sure the room is, अगर रूम में यूज करते हो तो प्रॉपर वेंटिलेशन होनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि इसमें स्प्रे है तो सॉल्वेंट भी होगा कोई, तो सॉल्वेंट होने की वजह से आपको वेंटिलेटेड रूम में ही इसको यानी कि यूज करना है। और यहाँ पे आपको जैसे प्लास्टिक की शीट्स हो गई, ठीक है, वुड मेटल का काम हो गया, वहां पे आप इस एडहेसिव को यूज कर सकते हो। बोर्ड वगैरह हो गए फैब्रिक्स, तो वहां भी आप यूज कर सकते हो। फैब्रिक एडहेसिव्स की बात करें तो मुझे लगता है इसकी इंपॉर्टेंस जो है फैशन डिजाइनिंग वाले ज्यादा बेटर वे से समझा पाएंगे कि जहां हमें स्टिचिंग को अवॉइड करना है, फटाफट से बटन लगाने हैं, बीड्स लगाने हैं, हम उठाते हैं फैब्रिक एडहेसिव। फैब्रिक एडहेसिव जो है वो पॉलीविनाइल एसीटेट के बने हुए होते हैं, मतलब केमिस्ट्री इन्वॉल्व हो गई है इसमें फैशन डिजाइनिंग में, तो इसके बिना काम नहीं चल सकता। फिर आता है ग्लू स्टिक्स। तो ग्लू स्टिक्स जो है वो हमारे बैग में तो होती होती हैं, बच्चों की पेंसिल किट्स में भी होती हैं। सो ग्लू स्टिक्स हमारे जो छोटे मोटे काम होते हैं, कई बार कुछ पेपर फट गया या हमारे पोस्ट ऑफिस के काम होते हैं, जो कवर लेटर है उसको पेस्ट करना है तो ग्लू स्टिक उठाते हैं, उसको लगाते हैं और हमारे पास काम हमारा हो जाता है। So glue stick is of great importance in our daily life. Coming to the next is polyurethane based polymer. जैसे वुडन ब्लॉक्स वगैरह होते हैं, इनको आपस में जोड़ना तो हम पॉलीयूरिथेन बेस्ड एडहेसिव जो है वो यूज करते हैं और इसको six to eight hours near about लग जाते हैं ड्राई होने में। फिर आता है very important epoxy based adhesive. बड़े ही आजकल फ्लोर कोटिंग हो रही है, इपॉक्सी बेस्ड कैंडल्स हैं, then tables वगैरह बनाए जाते हैं। तो ये इपॉक्सी जो है ये है क्या? ये पॉली इपॉक्साइड्स का बना होता है। Epoxide three membered ring containing the oxygen heteroatom. तो ऐसी बहुत सारी रिंग्स जब जुड़ती जाती हैं, many rings that join together they will form the poly epoxides. So ये पॉली इपॉक्साइड जो है, यहाँ हमें बहुत हाई परफॉर्मेंस वाली बॉन्डिंग चाहिए तो वहाँ हम ये यूज करते हैं। और आजकल तो बड़ी ही ये जो है कहते हैं फैशन में, ट्रेंड में चल रहा है ये सारा इपॉक्सी एडहेसिव्स। फिर हमारे पास आता है हमारा मेजर क्वेश्चन। हमने हिस्ट्री की बात कर ली है, हमने टाइप्स ऑफ एडहेसिव्स की बात कर ली है। अब बहुत ही क्वेश्चंस माइंड में आते हैं, बैंडेड लगाई कैसे चिपक गई, सेलो टेप लगाई हमने कहीं पे, कुछ सेलो टेप्स अडहेयर हो जाती हैं, मतलब जुड़ जाती हैं, कहीं नहीं जुड़ती। या इवन आपने कभी ब्रेड वगैरह पे जब जैम लगाई है, ब्रेड्स को जो टोस्ट है जो ऐसे आपने जोड़े तो दोनों तरफ जैम जो है आपको मिल जाती है। तो ये चीजें ऐसे होती कैसे हैं, ये सारे काम कैसे करते हैं एडहेसिव। तो यहाँ फिर माइंड में क्वेश्चन आता है भी हमने ग्लू को एक बॉटल में से निकाला तो वो उसके साथ अंदर क्यों नहीं स्टिक होती, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस का जो आंसर्स है वो आपको अब मिलेगा कि ये आपके पास जो है दो फोर्सेस होती है, एक होती है adhesion and other is cohesion. तो इसका बेस्ट जो आपको समझाने का एक एग्जाम्पल है, आपने कभी बारिश होती जब देखी होगी तो आपने देखा है, ठीक है। तो बूंदें जो जब गिरती हैं तो वो हमेशा एक दूसरे के साथ जुड़ी होती हैं, जुड़ जुड़ के गिरती हैं वाटर मॉलिक्यूल्स, है ना, वाटर मॉलिक्यूल्स जुड़े होते हैं, वो ऐसे मतलब गिरती हैं बूंदें। तो वो जो फोर्सेस होती हैं एक वाटर मॉलिक्यूल की दूसरे वाटर मॉलिक्यूल के साथ, जिसकी वजह से वो बारिश हो रही है, that is the cohesion. याद रखिएगा, the cohesion it causes the formation of water drops when it rains. Then फिर उसके बाद वो बूंद आके गिरी सपोज किसी पत्ते पे, तो लीफ पे गिरी है तो लीफ के मॉलिक्यूल्स और वाटर मॉलिक्यूल्स के बीच में जो फोर्स होगी जिसकी वजह से वो बूंदें उस लीफ पे टिकी हैं, that is called adhesion, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा सा दिखाया भी हुआ है, तो ये सेम सेम में जो होगा, ठीक है, आप याद रखिएगा सेम सेम में जो है वो कोहेजन है फोर्स और जो डिफरेंट में है वो है एडहेजन। तो अगर जैसे आपने ये भी देखा होगा विंडो पेन्स पे बारिश की बूंदें गिरी होती है और फिर वो नीचे को आनी शुरू हो जाती है। अब ऐसा क्यों होता है, एक्चुअल में क्या है, so there is the There is a cohesion force between the water molecule and your windows, है ना। तो विंडो पेन में सिलिका जो है, सिलिकॉन डाइऑक्साइड है, तो आपके पास उसमें जो है बॉन्डिंग हो जाती है। अब जब वो एडहेजन फोर्स जो है वो वीक हो जाएगी और ग्रेविटेशन फोर्स उससे ज्यादा होगी, तो उस केस में जो है बूंदें जो है वो नीचे को आनी शुरू हो जाती, जैसा आपको यहाँ पे इसमें दिख रहा है। तो इसलिए किसी चीज को अगर आप चाहते हो कि ये वाला हमारा ग्लू जो है या फिर ये हमारा जो एडहेसिव है ये इसको बांध के रखे, तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि एडहेजन जो है that is that should be strong, adhesive forces बड़ी स्ट्रांग होनी चाहिए, इसके साथ साथ कोहेसिव फोर्सेस भी स्ट्रांग होनी चाहिए। अगर वो मॉलिक जो आप एडहेसिव यूज कर रहे हो, अगर उसके मॉलिक्यूल आपस में नहीं बंध के रह सकते तो वो फिर किसी को क्या बांधेंगे, ठीक है। सो इसलिए बहुत जरूरी है कि कोहेसिव फोर्सेस भी अच्छी हों और आपकी एडहेसिव फोर्सेस भी जो है वो स्ट्रांग हों, अदरवाइज तो चीज जो है वो टिकेगी नहीं। फिर कुछ थ्योरीज जो हैं वो दी गई हैं सोर्सेज से, जो थ्योरीज हैं कि ये कैसे एडहेसिव काम करता है। तो हमारे पास एडजॉर्प्शन थ्योरी है, केमिसॉर्प्शन, मैकेनिकल और डिफ्यूजन थ्योरी है। एडजॉर्प्शन थ्योरी में बताया है कि क्या होता है कि हो सकता है जैसे ही आपने कुछ एडहेसिव जो है वो लगाया है किसी चीज पे, किसी सब्सटेंस पे, तो उनमें जो एडहेसिव है वो उसके ऊपर एक थिन सी लेयर बना ली, एक एडजॉर्प्शन होगी, मतलब अंदर तक नहीं गया, एक ऊपर सिर्फ लेयर बना ली उसने, मतलब उस केस में हम कहेंगे उनमें वीक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस हैं, ठीक है, वो एक वीक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है जिसकी वजह से वो उसको उसने बांध के रखा हुआ है। फिर आती है केमिसॉर्प्शन, मतलब हो सकता है वो आपस में कुछ केमिकल बॉन्ड बना ले, ठीक है, जैसे अगर आप प्लास्टिक वगैरह पे ग्लू वगैरह लगाते हैं तो वहां पे केमिसॉर्प्शन होती है, तो मोस्टली तो हमारे पास केमिकल बॉन्ड बनता है between the molecules of the substance and your adhesive. फिर आता है मैकेनिकल। मैकेनिकल कहते हो सकता है जो आपका सब्सटेंस है और जो ग्लू है, जो भी एडहेसिव आप यूज कर रहे हो, उनमें केमिकल ना होके कोई फिजिकल बॉन्डिंग है। फिजिकल बॉन्डिंग का मतलब हो गया कि हो सकता है आपका सब्सटेंस जो है वो उसमें कुछ पोर्स हैं, कुछ होल्स हैं, और जैसे ही ग्लू आपने लगाया तो वो इस तरह, जैसे ये देखा सीप हो गया, सीप मतलब अंदर तक वो पोर्स वगैरह से होता होता वो अंदर तक चला गया, जिसकी वजह से वो आपस में बंध गए। तो ये होती है मैकेनिकल थ्योरी। फिर डिफ्यूजन थ्योरी क्या कहती है, डिफ्यूज तो आपको पता है कि एक जगह से दूसरी जगह में जाना जहां पे कंसंट्रेशन कम है, तो जहां पे सब्सटेंस जो है एडहेसिव के मॉलिक्यूल्स कम है वो दूसरी जगह पे जाना शुरू करेंगे, और जहां सब्सटेंस के मॉलिक्यूल्स कम है वो दूसरी जगह पे डिफ्यूज होना शुरू करेंगे। तो ये होती है डिफ्यूजन, एक दूसरे के अंदर चले जाना। सो, ये कुछ थ्योरीज हैं जिन्होंने बताया कि एडहेसिव ऐसे काम करते हैं। तो जहां एडहेसिव कोहेसिव फोर्सेस जो है वो वीक होंगी तभी तो कुछ टेप्स होती हैं वो टिक ही नहीं पाती, क्योंकि उनकी एडहेयर जो करने की जो एक प्रॉपर्टी है वो बड़ी ही वीक है, एडहेशन फोर्सेस नहीं इतनी होती। तो अभी हम और इसके बारे में जो है बातें करेंगे एडहेसिव्स के बारे में और कुछ डेली लाइफ की एग्जांपल्स के बारे में बात करेंगे। सो उसके लिए आपको बने रहना है with ChemistryDrive With Ravneet, और stay connected, keep sharing and keep supporting. Thank you so much for watching this video.